लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स का सब्सक्राइब करें गवाहू के बैयानात को मद्दे नज़र रखते हुए आदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि जगू का खूल धर्मा ने ही किया है आदालत धर्मा को गुरेहगार मानते हुए उसे उम्र कैद की सजा सुनाती है अु sic़ झाल ने है खरेखाने झाल खरेखाने का लोगाओ तूराउ कर दोने कि खानफ पानफ ब्रोग में, भी तूराउ झाल egy है तूराई आफ उन्हार प्रेखाने कि अजिए सेफ़ छॉट किछिए भाले ही इंकषब करे शचेके कर दोटार यह मेंगी थुल्ची है झाल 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 नमस्ते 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 यह यह है न धर्मा की बेहन ख्यों धर्मा कहा है पालूनि ये, सच सच बता दे, वरना ऐसी हालत करूगा कि तेरा भाई, तेरी शकल भी नहीं पहचान पाए शकल तो तेरी मैं बिघाड़ूगा सारे, कि तेरा मालक भी तुझे पहचान न सका धर्मा, तुम? गर्रक, मेरे इलाके से मेरा नाम मिटाने का खाब छोड़ दो वरना मैं तुम सब को खत्म कर दूगा हाँ, हम तुम्हें मिटाना नहीं, कुछ बनाना चाहते हैं धर्मा मगर हमारी ये बात, ना तुम मानते हो और ना सुनते हो धर्मा किसी की बात नहीं सुनता, सिर्फ अपनी बात सुनाना जानता है एक बात कान खोल कर सुन लो, आज की बात तुम्हारे किसी आदमी ने मेरे अलाके में कदम रखा, तो उसके लाश ही वापस आएगी क्यों जगु दादा, कहा गई तुम्हारी बहादरी, कहा गई तुम्हारी ताकत है जाने से पहले तो सर उठा कर कह रहे थे कि जगु दादा को शेर का शिकार करना खूब आता है अब क्या हुआ, जुगीना गर्दन छोटे हुआ यह बिली मार शेर का किया करेगा बिल्कुल नहीं जाओ मिया जाकर कहीं चुभे ढूंडी थर्मा के मिटाना भारे बश की बात नहीं है तो अपने बाप की अउलाद नहीं, हराम की अउलाद होंगा हराम की आखिरी सब कब तक चलेगा भाया, मैं पूछती हूँ, ये खून खराबे की जिन्देगी कब तक चियोगे तुम्हे गुंडा गर्दी, दादागरी का नतीजा तो देख लिया ना, आज एक जकू, बीच बाजार में तुम्हारे बेहन के बाल खीचने की जुरत की खल कोई दूसरा जकू, उसका आचल भी तो कीच सकता है दर्मा की बहन का आचल खेंचने वाला इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ, अगर किसीने हिम्मत की तो उसी आचल को उसका कफन बना दूगा फिर भी नतीज़ा तो वही होगा ना, खोल खराबा बुराई कान्थ हमेशा बुराई ही होता है भहिया जरह सोचो भहिया, जब भी तुम महाले से गुजरते हो इंसान तो इंसान, पंजे परंदे भी डरते हैं और यह सब मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता क्योंकि इंसान जहां भी रहे, प्यार और इज़त से रहना चाहिए तो समझती है महले वाले तेरे भाई की इज़त नहीं करते इज़त? इज़त तो वह इसलिए करते हैं भीया क्योंकि वो लोग तुमसे डरते हैं इस जमाने मुझे डरता नहीं, वो किसी की इज़त नहीं करता इस महले के लोग भी मेरे डर से यहां समगली नहीं करते चैस गाजा नहीं बिखता यहां, लड़कों का विपार नहीं होता वो गुता जिसे मैंने आज सबक सिखा है, वो भी इस महले में यही करने है था मगर मेरे जीते जी, यहां किसी की हमद नहीं जो गंदे काम कर सके आखिर यह सब कब तक चलेगा भाया यह खोन खराबे की जिंदगी कब तक चियोगे तुम खुंडा गदी, दादागरी का नतीजह तु देख लिया ना आज एक जगू बीच बाजार में तुम्हारे बहन के बाल खीचनी की चुरत भी खल कोई दूसरा जगू, उसका हचल भी तु खीच सकता है मा की वहां कैसे जगू की असा जगू वह पैदा नहीं होगा आज मा की वहां की खुछ रहता है जग इन आए मसे में हसावे एरे राज जल्दार जल्फ अब भंग भीजाएगी आपी बंग आरे लारे झाले पिरमाद देंटा एकरियर सकना है झालाओटने हाँ छोब दो एकरियर को जाले पिरमाय चेलाओटने है बंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया मैं केशा बन गया, मैं वैशा बन गया मैं केशा बन गया, मैं वैशा बन गया, जैसा इस दुनिया ने बनाया बंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया पहले ही रगड़े में देख तमाशा प्यारे सर पे रख के पाओ, भाग गये रंग सारे भाग गये रंग सारे भूल गया मैं सब कुछ अपना नाम भी याद ना आया अंद ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया अंध ने रंध जमाया पीते संग समझ में आया मुणका妹 कमाया चैनाल तुमाया खिष्चानाल व्यद्य करओं दर्दी उठ गई ऊपर अंबर गिर गई नीचे सीधा से गुन पहुंचा अपने अखियां मीचे मैं परियों के देश से लेकिन वापस कैसे आया मंग नरंग जवाया पीटे संग समझ में आया मंग नरंग जवाया पीटे संग समझ में आया मैंने थोड़ी पेकर तीश्री आग्यों खोर ले मांग ले जाओ तो क्या है ये दुनिया मुझे से बूले दुनिया मुझे से बूले जीट से मुझे को याद नहीं मैंने क्या परमाया मैं कैसा बन गया जैसा इस दुनिया ने बनाया हो संग नय रंच भा याagen थे जैसे था insight थे तुनिया वाई तुनिया टार.. झाल्चर्शय झाल रिरया जैसे दुनिया थे तुनिया और अग्या । ग्रिस्ग झांग हो न फ्र थे पूर्षाई, प्रहुत जो इतु है। पादाए। धर्मा भाईया। तुझानता है कंवा मेरी बेहन है। क्या समझ कर उसे घुमाने ले गया था। वह लहीता तोरी चान! धर्मा भाईया, एक मिनिट मेरी बात सुनने ही कोशिश कीजिए। मैं माफी चाहता हूँ कि आपकी इजादत के बगार मैं कम्मो को घुमाने ले गया था सुनिए वीजे और कम्मो एक दुसरे से प्यार करते हैं हाँ धर्मा भाया दिधी जो कहती है वो सच है मैं कम्मो से बात करूगा अगर उसने कहा ये बात ठीक है तो ठीक है मैं तो मैं तेरी हड़िया तोर दूगा कमान एक कमान क्या बात है भी या तेरा विजे से क्या रिष्टा है कमान तेरी खामुशी मुझे कुछ लिए करने पर मजबूर कर दे सासर बता इसे पहले कि मेरा गुस्ता कहर बनके उसमें तूट पड़े वो कहता है कि वो तुस्से शादी करेगा मुझ सच कह रहा है भीया उंचे बंगलों में रहने वाले बिगड़े रईसजादों को मैं अच्छी तरह जानता हूँ यह प्यार की जूटे वादे तुकर लेकर है निवाने उनके खुन में नहीं ऐसी बात नहीं है भाया विजया और उनकी बेहन उन अमीरों में से हैं जिन्हें दौलत के साथ साथ शराफत भी विरासत में मिली है मुझे तो अभी यकीन नहीं आ रहा हूँ मैं जानते थी तुम यकीन नहीं करोगे इसलिए इसके बारे में मैंने आज तक तुम्हें कुछ नहीं कहा लक्श्मी बेंट तो खुद कह रही थी किर वो रिष्टे के लिए बात करने आएगी वो बेचारी कैसे आएगी मैं उसे बुस्से में नाजेने क्या कुछ कहकर आ गया हूँ तो ये काम का मेरी तस्व विजे से माफी मांग लेना कहना आप मैं बहुत शर्मिंदा हूँ इसमें शर्मिंदा होने कोई बात नहीं कम्मू धर्मा भया ने वही किया है जो भाई को करना चाहिए हाँ मैं नाराज जरूर होता अगर वो हमारी शादी पर राजी नहीं होते कैसे राजी नहीं होते मुझे मेरे भया पर पूरा यकीन है अब तो वो यह सपना भी देखने लगे हैं कि कब हमारी शादी जल्दी सो हो जाए और जग्गू के होते हुए धर्मा का यह सपना कभी पूरा नहीं होगा तुम? हाँ मैं धर्मा की बरबादी धर्मा ने मुझ पर हाथ उठाने की गलती की है अब मैं उसकी इज़त को मिट्टी में मिला दूंगा और मेरे जीते जी ऐसा कभी नहीं हो सकता इसलिए तो जग्गू तेरी मौत का सामान अपने साथ लेकर आया है तेर्माकर अब बखर आपर आपकर यजए आपकर मुद आखिवाई दिन्द शी गुद एक हमा कर वोद्टोने लुदे हमा कर दोदिए! मुद एहाँ! नाइ ! नाइ ! नाइ ! नाइ ! ना जाई ! आण!!! नाइ ! जोदोदे ! जाइ ! यहाँ आजने दिनी, यहाँ आजनी आजनी! बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च लुखे दर्मा भया, बिजिए कम्मो कहा है? भया मैंने कम्मो को बचाने के पूरी कोशिश की लेकिन उसकी इजट नहीं भचा सका क्या कहरो? कौन था वो? जग्गू, जग्गू बिलकूल ठीक, जब तक वो धर्मा का बच्चा मरेगा नहीं, हमारा कल्यान होगा नहीं अपना कल्यान तो हो गया समझो पारसेट यह मजाग का वक्त नहीं है जग्गू, मैं धर्मा को अच्छी तरह से जानता हूं इससे पहले कि वो हम दोनों तक पहुँचे हैं उसे हत्म कर दो तुम फिक्र न करो सेट, कल सुबा का सूरज धर्मा की मौत का संदेशा लेकर आएगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो तो? तो कल रात का चान तुम्हारी मौत का संदेशा लेकर उगेगा ऐसा कभी नहीं होगा सेट स्देशा से लेकर थमें से लेकर विंद भाझ से लेकर दोन दोन दोखर हुआए vendors कर दो हुआए Но हुआएए हुआए ह cen औरién いた ुआए boxing मैं झाल झाल कम् है कम् है का लुट च्तौब बढल एंडन कर दो हम हम कि दिलावर के सामने दिलेरी किसी की नी चल सकती धर्मा अब तुम्हारा खेल खत्म हुआ भलाई जिमें है कि तुम अपने आपको कानून के हावाले कर दो हमें मौत के हावाले करने की तुम्हारी तमन्ना अधूरी रह गई क्यों चोटे हाव बड़े और इसे कानून के हावाले करके सजा मौत दिल्वाने की हमारी तमन्ना पूरी हो गई यह सरसर जूट है और मैं इस जूट को सच साबित करने के लिए विटनेस बॉक्स में ख़़े मिस्टर विजय से चंद सवाल करूंगा जो कि मुल्जिम धर्मा क के बयान के मुताबिक हालात और मौकाई वर्दात के चश्मदीद कवा हैं इजाजत है हां तो मिस्टर विजय क्या ये सच है कि मिस्ट कमला जिससे आपकी शादी होने वाली थी उसकी इजजत जगू ने आपकी आँखों के सामने लूटी जगू ने इजजत लूटी मेरी है आँखों के सामने ये आप से किस ने कहा है ­tumें दिमाग तो नहीं हेल गया एलोंसी सब कहा था कि विजय को हो जो मुझसे कहा था ने तरसां ये जूत बोल रहा है है ये जूत तो आपक दिसास से बचाने के लिए बहन की इजद लुट जाने का भाना बनाने वाला आप जैसा भाई मैंने बढ़ी बार देखा विजे एजिए! और्डर, और्डर धर्मा को रासत दे ले लिया जाए और अप, आप, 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 शोड़ से क्या हुआ पंडू? लगते हैं से धक्का मानना पड़ेगा आवा दर धक्का मारो द्रेवर गाली लोगो दूड़ो दूड़ो चारो दूड़ो चलो रहो चली कितनी रात हो गए यह लोग अभी तक आये क्यों नहीं? लगता है यह लोग आगे आप? जूट तो आप बोलने धर्मा भीया अपने आपको सजा से बचाने के लिए बेहन की इज़त लूट जाने का बहाना बनाने वाला आप जैसा भाई मने बली बार देखना है यह क्या हो गया आपको? आखिर आप चाहते क्या है? क्याउए छल में क्या प्रफ चाहते क्या है सुट तो डर्फ प्रॉश के आपको अज़स प्रेषू क्याँ एड़स स्टॉ क्याँ क्याँ क्याए क्याए क्याम ग्रोड़ के घर्णा पिए! ग्रोड़ के पिए के रिए। बनस के लिए के ल हाँ के लिए। Corkt omi चिर लोत्पुर्पीर! I am a पज़ बन्वच्चर लोत्पुर्पीर! Corkt omi चिर लोत्पुर्पीर! Corkt omi लोत्पुर्पीर! Lakshmi? Lakshmi, Lakshmi! Lakshmi, दोना कोला! Ha... Lakshmi? कि वो बाक्ष्मी क्यों आधर में आधर पंद्ध रखत दर्मा यह क्या तुने यह क्या तुने तेरी बयन के जट लुक लिए मैंने अब तरा आदालत में और चेक चेक करके के धर्मा ने मेरी बेहन की इज़त लुट ली है अब पता चलेगा तुम्हें के कोई भाई अपनी बेहन की इज़त लुट जाने का छोटा साहा नहीं लेता मैं तरा खून पी जाओ, त तूने मेरी बहन की रिजत लूटी, मैं तुझे जिन्दा नहीं छोटता पहल तो नहीं जानती इंसने अदालत मेरे खलाफ कर सते हरुना मैं सब जानते हूँ इन्होंने अदालत में जो भी कहा जो भी किया, सिर्थ मेरी इज़त बचाने के लिए तुम्हारी उस बेहन की जिन्दगी बचाने के लिए जिसे तुम अपनी जिन्दगी समझते थे क्या? हाँ, और इज़त लूट जाने के बाद बेच जीना भी नहीं चाहते थी वो तु विज़य ने मुझे जीनी का साहरा दिया लूटी हुई इसद को इसद दिया उसे शादी करके अब तुमने इसद लोट ले इनके बेहन की हे भगवान मुझे तो तुम्हे भाई के तुम्हे भी शर्माती है इतनी नीच और जलील इंसान हो तुम हाँ कमो सही है मेरी बैन मेरी जगा कोई और भी होता उससे यह गलती हो जाती मैंने पाप किया है अपने भाई को माफ कर दे कमो माफ कर दे मैं तुम्हे कमी माफ नहीं कर सकती आज से मैं तुम्हारे लिए मर गई हूँ और तुम मेरे लिए पार गए हो मेरे तुमसे नफरत करती हूँ तुम भाए नहीं जान वरो वहिशी दुरिंदे हो दूर हो जाओ मेरे नजरों से चले जाओ यहांसे चले जाओ चले जाओ ठीक है मैं अपने आपको कानून के हवाले करूँगा शायद तो भी मेरा पस्चाता पुरा ना हो यहांनर यह धर्मा नाम का खतरनाक मुझरिम है जिसकी अदालत से पहचान कराना जूरूरी नहीं है क्योंकि अदालत इससे और इसकी जलील हरकतों से अच्छी तरह से वाकिफ है यह वो खतरनाक मुझरिम है यहांनर जिसने चंद रोज पहले आप ही की अदालत में लक्षमी के भाई विजे पक काटिलान हमला किया और फिर उसी रोज जेल जाते वक्त पुलिस की हिरासत से फरार होकर यह सीधा विजे के घर जा पहुँचो यहांनर और उसकी मासूम बहन लक्षमी की उज़्जत लूट ली नहीं जेध साब नहीं उरके साब जूट बोल्रहे है ओरहरर ओर। मैं सच बोलने जेध साब इन्हुने मेरी इज़्जत नहीं लूटी यह निर्दोस है निर्दोश है जेध साब यू हो गई जट साब ये जूट बोले इसकी बात मत सुनियेगा जूट और सच का पैसला अदालत करेगी आप बैठ चाहिए लक्षमी के बायान को मदे नज़र रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि धर्मा पर लगाए गया अलजाम सच नहीं है उसे सिर्फ शक की बुनियाद पर गिर्फतार किया गया था अदालत धर्मा को इस मुकदमे से बाईज़त बरी करती है लेकिन साथ ही जगुके खून के जर्म में और पुलिस एरासा से फरार होने के जर्म में अदालत धर्मा को उम्र कैद की सजा सुनाती है इसा क्यों किया आपने इसलिए कि मेरी मा मुझे हमेशा शिक्षा दिया करती थी कि नारी के बदन को चुने कादिकार उसके पती के सिवा और किसी को नहीं होता आपने मुझे जबरदसे से चुवा जरूर मगर उसके पीछे गलत फैमी और बदले की भावना थी यह सोचकर मैंने आपको माफ भी कर दिया और स्विकार भी कर लिया चलो लक्षमी, चलो कम्मा लक्षमी चलो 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 वीजे जी जरा मेरे साथ आओ आये डॉक्टर साब क्या हो डॉक्टर साब लक्षमी मा बनने वाली है क्या क्या मा बनने वाली है क्या हो डॉक्टर ने क्या कहा खुद पूछ लो इस से भरी अदालत में मुझे जूटा थाबित कर दिया यह क्या कर कि मेरी इज़त नहीं लूटी गए सारी दुनिया में मुझे जलील किया और खुद धर्मा की नजर में देवी बन गई अरे दुनिया वाले कल पूछेंगे कि तुम्हारी कोक में किसका बच्चा पल रहा है तो क्या जवाब दोगी कोई जवाब है दुनिया तुमें घटिया जगटिया नाम देकर गाली देगी फिर क्या जवाब दोगी तु तो जीते जी मर गई लक्षमी लेकिन साफ में मुझे भी माँ डाला ये क्या कह रहे हो तुम भला कोई भाई अपने बहन से इस तरह बाते करता है तुम चुपराओ कमू ये बहन नहीं डायन है डायन जो अपने साथ-साथ मेरी इज़त को भी खा गई मुझे इसकी शगल से भी नफरत है और जब तक ये मेरी नदरों के सामने रहीगी मैं तिल-तिल तूटता रहूँगा और पल-पल मरता रहूँगा वहाँ जा रही हो लक्षमी इसका भाई मर चुका है और ये तो अदालत महीं मर चुकी थी मेरे लिए जाने दो इसे कमो लेकिन लिजे तुम्हे मेरी कसम कमो जाने दो इसे मैं जीते जी इसकी शगल नहीं देखना चाहता लिजे ये क्या किया तुमने उसे रोक लो अगवान के लिए उसे रोक लो पर नपता ने वह क्या कर बैठीगी खुद कुशे जो उसे कर लेनी चाहिए अगर वो नहीं करेगी तो मुझे करनी पड़ेगी मुझे हाँ कमो लक्षमी के लिए बैतर यही होगा कि कि वो मर जाए भरी अदालत में मुझे जूटा साबित कर दिया यह क्या कर कि मेरी इज़त नी लूटी गए सारी दुनिया में मुझे जलील किया और खुद धर्मा की नजर में देवी बन गए अरे दुनिया वाले कल पूछेंगे कि तुम्हारी कोक में किसका बच्चा पल रहा है तो क्या जवाब दोगी कोई जवाब है दुनिया तुम्हे घटिया जे घटिया नाम देकर गाली देगी फिर क्या जवाब दोगी तू तो जीते जी मर गए लक्षमी लेकिन साफ में मुझे भी माटा रहा मुझे मर जाना चाहिए मुझे जीने का कोई होग नहीं मुझे मर जाना चाहिए क्या हाँ धर्मा मैं सच कह रहा हूँ लक्षमी ने खुदकुशी कर ली है क्योंकि वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली थी वाके बेटी तेरी कहानी बड़ी अजूब हो खर तुम्हे ना ना नाई बेटे रोते नहीं है अरे इसमें तेरा क्या गुना हाँ जो तु अपनी जिंदगी तबाह करने को चली है देख बेटे जिंदगी अल्ला से कियावा वो वादा है जिसे हर हाल में निभाना पड़ता है और फिर उस जनम लेने वाले बच्चे का क्या गुना लेकिन बाबा नहीं कुछ नहीं मैं तुझे इतना बड़ा जर्म करने नहीं दूगा तुने किसी माली को अपने हाथों अपना बाग उजारते देखा है अरे खुदा ने तेरे जिन्दी के बचाने का सुनहरा मौकँ इस नाजीस बंड़े को बक्षा है अब ये जिन्दी के तेरे नहीं बेटे तेरे पास मेरी अमानत है तुझे जीना है बेटे, आज से तू मेरी बेटी बन के जीएगी पापा हाँ बेटे कर दो मेरी बन के जीएगी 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 झाल झाल कि अग्षमीरानी रुकतो कमाला तू अब तक जिन्दा है और वहां तेरे घर मुहले वाले यहां तक के शहर वाले यह सोच रहे हैं कि तू मर चुकी है उल्लू का बटे कहते थे कि तू धर्मा के बच्चे की मा बनने वाली थी इसलिए तुन्हें आत्मा हत्या कर लेकिन मुझे पूरा यकीन था कि तू नहीं मर सकती क्यूंकि जो और अपनी इज़त लुक जाने के बाद भरी अदालत के अंदर यह कह दे कि उसकी इज़त नहीं कर दो कि तू मरी नहीं अगर तू मर जाती तू मुझे कहां से में उती अचा यह तो बता तू रहती कहां है क्या मतलब मतलब साफ है पहले तू धर्मा पे मेरबान हुई थी अब थोड़ी सी मेरबानी मुझ पर भी कर दे चौकी के पीछे ही मेरा ठीकाना है अंदेर होते हैं मैं पहुंच जाना देख तेरा कुछ नी बिगड़ेगा और मेरा रोज रोज का इधर उदर भटकना बंद हो जाएगा समझ गहीं ना दिलावर और जब चुप रहते हैं तो समझ लो कि उसकी हाँ होती है लगता है आज की रात तेरे किस्मत में उजाला हो जाएगा इसका पता तो मैं निकाली लोगा आए हाँ मैं बहुत दिर तक तेरा इंतजार किया तो नहीं आए ना इसलिए मैं खुद ही चला आया क्यों अच्छा किया ना अब घर में कोई है तो नहीं ना मुझे मेरे जिंदगी जीने तो चले जाओ यहासित मैं तुमारे हाथ जोडते हूं मैं तुमारे हाथ जोडने से नहीं हाथ पकड़ने से लिंदी है रानी तिर ऐसी नीरस जिंदगी जीने का मजाई क्या है जिनगी तो रस भरी होने चाहिए रस भरी आज मैं तुझे मेरी बच्ची को बचा रहा है उसे बचा लो मेरी मापर हाथ उठाया तो मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा हराम के पिले वा तेरी जबान तो तेरी माँ से भी जादा चलती है कि दिलावर से दिले जरा अपनी माज से तक पूछ ले कुटे कि तेरा बाप कौन है इस पाप की औराद है तू पूछ पूछ इस सती सावित्री से देख कितने बाप है पूछ इसे अरे कुछ तो खुदा का खौफ को इंस्पेक्टर मेरी बेटी पर इतना कहमत धा ये पाक है पाक होगी तेरी नजर में बुड़े लेकिन कानून की नजर में एक वैशिया है वैशिया और ऐसे थंदे दिलावर के होते हुए इस इलाखे मिली चलेंगे समझा दे अपनी इस नोट शाबने वाली मशीन को कि अगर एकल सुबह तब मुझे या नजर आई तो तुम दोनों का अंदर कर दूँगा समझे भाइचा रामू शेरो तुम तो जानते हो कि मेरी बेटी है कंगो भाई तुमको तो मुछ में यकिन है लाँ रहने तो बाबा रहने तो इस दो रग की दुनिया में किस किस से मेरे लिए लड़ते रहोगे मैं खुद मंगल को लेकर यहां से चले जाओंगी बेटी मंगल मंगल कहां है बाबा मंगल कहां चला गया मंगल जरा अपनी मास से तो पूछ ले कुट्ते कि जरा बाब कौन है किस पाप क्यों है तू पूछ पूछ सती सावित्री से देख कितने बाब है पूछ से पूछ इसे कितने बाब है रहे हाँ मेरा कोई बाप नहीं मेरे बाप का कोई राम नहीं है मेरे राम नहीं है मेरे राम मेरे राम मेरे राम कि उस पत्थर से कौन टकराएगा साहब थारी बात इतनी महंगी पढ़ जाएगी कि जेब और गल्ला दोनों खाली हो जाएगा या तो फिर 32 से हाथ में आजाएगी लेकिन इस तरह दुकान बंद करने का मतलब मतलब तो हम कतई कुछ न जाने हैं बस जाने हैं तो इतना जाने हैं कि यहां पर हफते में दो बार दुकान बंद करने का ओडर है इतवार के दिन सरकार बंद करावे हैं और मंगल नकीन अगर सपता न न दे तो मंगल बंदकर आवे हैं यहीं तो हम तुम्हें कब से समझयारे लाला अब मंगल से दनने की कोई ज़रूरत नहीं है दुकान खुली रखो आज से पुलिस तुम्हारे साथ में है अरे तुमने हमारी दुकान को सटर उपर कर दियो है मंगल हमारी जिन्दगी को सटर राउन कर देवेगो अरे तुम क्यों हाथ धोकर मारी जान और दुकान के पीछे पड़े हो अ बाज से इस बाजार में मंगल तो क्या मंगल का साया भी नजर नहीं आएगा साया तो दिखाई दिखाई दिया है अब मारो साय ओ मारो साय छोड़ कर चले जावेगो कौन सो बजन गाउं के मारो फ्राण बच जावे अब जनों के संकत जन में तूर तरे ओम जया यगती शहरे साय कोटा साय कोटा नजदिकारियों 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 जो लाला आज मंगल का हफ्ता दिये बगार ही दुकान बंद करके जा रहे हो क्या बात कर रहे हो मंगल ठारे को हफ्तों ना देकर मारे को परलोग थोड़े ही जानों है यह लोग भक्त जनों के संकत दूर करो नहीं मंगल आज से तुम्हें कोई हफ्ता नहीं देगा हमारे होते हुए डी सीपी दिलावर सिंग के होते हुए इस इलाके कें तो गुंडा कर दी पनाप्री और हमें खबर तक नहीं हम चाहे तो हफते से मंगल का दिन ही निकाल दें सीथा सोम से बुदा है मंगल का नाम और निशान दुनिया से मिटा दें लेकिन सर्व लेकिन कुछ नहीं नाम तो बहुत सुना है सिर्फ देखना बाकी है कि कौन है ये मंगल जिसकी दिलेरी तुमारे जबान से टपक रही है एक बार उससे देखनू उसे ऐसे अंदर करूँगा कि उसकी कहा है वो है कि अगल है जर अपनी मा से तो पूछ ले कि तरह बाप कौन है तरह बाप कौन है किस बाप क्यों अुलाद है तू पाप क्यों आदए तू पूछ इसे कितने बाप है तेरे बूच पूच पूच क्यों कि आगा ना पसीना दिलावर के सामने दिलेरी दिखाने वाले हर इंसान को पसीना ही आता है कर दिलेरी वह भी दिलावर के सामने अंदर कर दूआ नहीं अब जो कुछ करूआ बाहर ही करूआ जो हाथ आज तुने मुझ पर उठाए है वो भी मेरे पुलिस्टेशन में चाहू तो इन हाथों को तोड़कर तेरी गर्दन से लटका सकता हूँ मगर नहीं लटकाऊंगा मैं तुझे तेरे ही इलाके में और उन तूरती हडियों की आवाज सुनाओंगा उन कमजोर कायल लोगों को जिनकी खोकली हडियों को तोड़कर तुवहां का शेर बना हुआ है वहां मिकालूँगा मैं तेरी दिलेरी मार्केट वालो देख लो तुम्हारे इलाके के इस दादा की दिलेरी को तुम लोगों के सामने इसले निकाली ताकि तुम लोगों के दिल में जो इसका खौब बैठा है वो हमेशा हमेशा के लिए निकल जाए आज के बाद ना तो कोई से हफ्ता देगा और ना ही कोई इसकी धंकी से डरेगा अब सर्थ कानून का सहारा लेकर मेरे राके में मेरे आदमियों के सामने तुने मजे बहस्त किया है अब मैं कोई सहारा लिए बगहर इसी राके में अपने अदमियों के सामने तुम्हें कुत्ते की महत मारूगा कुत्ते वो दिल आने से पहले ये दिलावर तेरी हडियों को जेल की सलाखों के पीछे ही सडवा देगा ये तेरा आखरी खेल है दिलावर के सामने किसी की दिलेरी ना तो आज तक चली है और ना ही चलेगी अब तु अपनी हर चीज का सोर लगा ले अफसर तु बचे का नहीं ले बचे का तू इसे भुका रखा जाए प्यासा तरभाय आ जाए जब तक मेरा इशारा ना हो तो इससे कुछ ना दिया जाए हाँ थोड़ी थोड़ी इसकी टमड़ी उधरी जाए बस दिलावर के सामने दिलेरी दिखाता है तुस्से जिंदगी की भीक नाम हुआई तुम्हे नाम में दिलावर नाए साथ इसके जमानत के लिए कोई आया है अंदर कर दूआ कोले वो मेरा मैक महने साथ मैं मंगल की जमानत के लिए आया हूँ और ये है मेरे वकिल साथ देविलाल जी ये है समानत करावाने का मतलब समझते हैं आप ऐसे गुंडे की जमानत करवाने का साथ मतलब यह है कि जरीली और नशीली गैस को समाज में फैला देना जिससे समाज का नुक्सान ही नुक्सान है फाइदा कुछ में है ये सवाल अगर आप जमानत मन्जूर करने वाले जजज साब से कते तो मेरे ख्याल से ज्यादा बेहतर होता क्यों? क्या ख्याल है आपका? मेरा ख्याल तो दुरुस्त है लेकिन तुम्हारा दीमाग ख्याला ये सेर छोड़ दो मंगल को मरी जमानत किसमे थी? जिससे कानून दुश्मनी करे उससे हम दोस्ती कर लेते हैं पारिक सेट का नाम तो सुना होगा तुमने? वाद पारिक सेट पारिक सेट जने सारा बंबई जानता है अरे भई वो डाइमन्ड मर्चंट तुम्हारी जमानत के लिए मुझे पारिक सेट नहीं भेजाया पुचाते हैं तुम उनके साथ काम करो जब तक मंगल अपने काम पूरे नहीं कर लेता दूसरे काम में हाथ नहीं डालता अई सुनो मंगल ठीक है जब तुमारा काम ने पड़ जाए तब चले आना ये रहा पारिक सेट का कार्ट वो तुमारा इंजार करते रहेंगे ठीक है काहरतिया जैगाए कि वज़ात वाय तुमारा विसकी फ्यादा हुए यह जगाए के साफ अनुआ खाई चूना लगाई के शट आप अग कल शाम को आड़ा बेदी मेलूं और प्रेशर ना बिलकुल ना देगा बाई बाई जगाए के रिदिया परशाए के कोई के लुट अगड़ी पाई अजगाए अजगाए तुझ से कहा था ना इसी चाराहे में इन ही लोगों के बेच मैं तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा तु क्या मारेगा मुझे कुट्टे की मौत आज मंगर लगाई दुरे का टी एस्टी को चूना है अग हए बागए हेबगा आज मौत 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 मौतो बनौत लुँुुुुुुुुुुुुW टेलवी, चाहिए घर्डीस, चाहिएुुुुुुँुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु syndrome. कर दो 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 में जा नहाँ सिर् meets म कुछ बीडे नाचि उचिसंसर कि साफ rozp ओरीकैं एनल zuब covid आप यकष्या एन․ कर दो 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 साथ अपना दी है की वादा कर दो कर दो कर दो या निराज की बातो खो बुरो पर ना ले आना ले आना, ले आना पंदु तुरा रखन या आप तरे दीने लो ओ तेरा क्या कहना ओ तेरा क्या कहना क्या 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 ले आना क्या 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 ले आना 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 हम नडर मेरे हम दम हम बुर से उड़ जाएंगे हम बनके पंजारे में बजाती मेना उठ तेरा क्या कहना केके ने जो तुमारी तारीफ सुनी थी बिलकुल सही निकली डांसर और सिंगर बनकर माल की हेरा फेरी करना कोई तुम से सीखे आपकी तारीफ ओ, ये रिश्मा है मेरी बिसनेस पार्टनर, मेरी लाइफ पार्टनर, वगरा वगरा मेरा ख्याल है मैं इधर उदर की बाते छोड़कर काम की बाते करनी चाहिए इसमें पूरा दस किलो ब्राउंच शगर है नहीं, नहीं, हमारे यहां पहले रूपाओं का बैग खुलता है शो ये, ये का पागल बने ये पागल पर नईबल की हाकिकत है मिस्टर केके, तुमारा खेल खथम हो चुका है ये ऐला आ ररेस्ट हम एंस प्वागर चुमत्ब नहीं हम सिंगर है और नाही डांसर तुम्हारे यहाने वाले दोनों सिंगर और डांसर इस वक्त हवाला आपकी हवा खा रहे हैं मैं सिवियाई ओफिसर विक्रांथ हूँ और मैं हैं इंस्पेक्टर किरन गुपता रुप जा आधना बेकार है, तुम सब लोग चारों तरफ से घर चुकिया हो केके, समाज़दारी इसी में है, कि तुम अपने आपको कानून के हवाले कर दो कानून गेचुरिशर विक्रांथ प्लीस एडाउन तुमने और केरने मिलकर ब्राउन शुगर के सरदार केके को पकड़के कानून के माथे पर सबता का सेरा बाद दिया है तैंक यू सर इस और ड्यूटी सर और अब तुम्हारी कामयावी पर खुश होकर हमारे डिपार्टमेंट ने तुम्हें डी-सी-पी दियावर के खुन का केस साउंपने का फैसला कर दिया है और मुझे पुरा यकीन है कि तुम गवहों के साथ सबूत पैदा करके आजाद घूम रहे खुनी मंगल को उसके गुनाहों की सजा जरूद लवाओगे और ये रहे उसकी फाइल थैंक यू सर थैंक यू वेरी मच सर वे अपनी जान की बाजी लगाकर आपके यकीन पर उतरने की पूरी कोशिश करूँगा विख वाल देश्ट और यू तो थैंक यू सर पिताजी देखा आपने आपके आशिरवात से आज आपके बेटे को हर कदम पर कामियाभी मिल रही है विख्रान आ गया थू मिल गई फुरसत तुझे मा से मिल लेगी मेरी प्यारी प्यारी अच्छी मा तु तो जानती है के जब तक तेरा बेटा अपना फर्स पुराने ही कर लेता तब तक वो प्रस प्रस बढ़ा है अपनी बढ़ाई करने वाला चार साल से एक अपरादी को हदकड़ी ने पहना सका और डिंगे मारता है बड़ी-बड़ी कौन है वो अपरादी मा क्या है उसका अपरादी अपरादी है पुलीस इंस्पेक्टर मिस किरन गुपता और उसका अपराद ये है कि वो मेरी बभू बनने में उतनी ही देर कर रही है जितनी मुझे जल्दी है मैं अब समझता हूं मा मगर इस मामले में तु मुझे कुछ दिनों की महलत और दे दे सिर्फ कुछ दिनों की आज ही मुझे मुझे मंगल नाम की एक अब तु मुझे आशिरवाद दे दे कि मैं इस काम में चल्दी से चल्दी कामयाब हो जाओ माँका आशिरवाद पेटी के साथ हमेशा रहता है बिटा भगवान तुझे कामयाबी दे सफल करे जूट तो हम कता ही न बोले है हाँ दिलावर साब का खुन हुआ मंगल के रात को 9 बजे लेकिन मंगल के दिन मारी बोल्ती और दुकान दोनों बंद रहे है जी मेरी समझ में नहीं आता तुम सब लोग इतना डरते क्यों हो आखिर किसका डर है तुम्हें तुम क्या करते हो जी हमार पान की दुकनिया है चुनना लगाई के जिस वक्त डिसीपी दिलावर का खुन हुआ उस वक्त तुम कहा थे उस राप तो हम होस्पदाल में बढ़ती थे तुम क्या जानते हो इस खुन के बारे में कुछ नहीं के अंदर साथ सच सच बताओ सच बताओ सच बताओ छूड बोलता है छूड बोलता है इस से क्या पूछता है छुकरे मैं बताता हूँ मेरा नाम मंगल है और दिलावर का खुन मैंने किया इस इलाके में मेरे खिलाफ तुम्हें गवाही नहीं मिलेगी अगर अपनी जिंदगी चाहता है तो अगले मंगल तक अपना तबादला करवाले हैं मैं जिस इलाके में जोग काम करने जाता हूँ उसे पूरा करके ही दम लेता हूँ आते मंगल तक अगर तुझे हदकर या नहीं पहनाई तो मेरा नाम भी विक्रांत नहीं लगता है तुझे जिन्दगी से प्यार नहीं है अफसर ठीक है अगले मंगल आ जाना इसी चड़ाये पर अगर तिरा दम नहीं निकाला तो मेरा नाम मंगल नहीं खाई के पान बना रसौला खुल जाई बंद। हमें मंगल का मिलेगा कार तुम मंगल का पता पूछत हो अरे उका पता बता दियो तो इन दुनिया में तोहार पता नहीं मिलेगा चुना लगाई के मंगल का पता पूछता ससुरा भाई साथ मंगल का पता मिल सकता है हमें नहीं मालूम मंगल का मिलेगा मंगल का पता पूछ रहे हो इस इलाके में मंगल का पता तुम्हें कोई नहीं बताएगा, सब डरते हैं उससे, मैं बताता हूं तुम्हें मंगल का पता, सीधे जॉन केट डे पर चले जाओ, वहाँ धारू पीता हुआ मिलेगा तुम्हें, चेश्ट गुरू, जब से तुमने दिलावर का खून किया है, अपनी तो चांदी हो गई है, क्या? लोग आप उनसे यू घबराते हैं, जैसे हमारे अंदर हमारी आत्मा नहीं, तुमारी खूंकार आत्मा गुज गई हो अरे सारे मसका मार रहा है मसका नहीं, मसका नहीं, पक्किया की बाद सोले आने सचे मंगल, अपनी तो वाकई चांदी हो गई है मंगल हाँ हाँ हदरा ये लो मंगल मंगल, फॉरण आकर हमसे मिलो, हमसे मिलने में तुमारी भलाई है, वरना बात पच्टा होगे, पता काट के पीछे लिखा है, चिनाई कोन साला, चिनाई एंड कंपने तंदरा मिनट तक मेरे अंचार करना है हम नहीं आँ तो समझ गए आओ मंगल आओ, हमें उमीद ही तुम जरूर आओगे चिनाई काम की बात करो काम की बात यह है मंगल, कि आज से तुम हमारे लिए काम करोगे क्योंके चिनाई को खूखार शेर पालने का शौक है मंगल सर्फ हकुमात करना जानता है किसकी बोला में नहीं इस बात का फैसला इन तस्वीरों पर छोड़ देते हैं देख लो यह तस्वीर है मेरे ही आदम्यों ने खेशी है मंगल जो तुम्हें बाकी की जिंदगी जेल की चक्की पिस्वा सकती है कि जिए में यहीं प्रॉफ धिए लागधे ने खेशाए क्याल, जागए जाख अजगा जागए जागए क्योब यह किसे मंगल, यह भी तेरी तरह हुकूमत करना चाहता था, इसे भी घुलामी पसंद नहीं थी, इसमें भी तेरी तरह मेरे घर में आके मुझ पर हाथ उठाने की गलती की थी, और अंजाम देख क्या हुआ? तब से अब तक, यह मेरी घुलामी किये जा रहा है, और आज एक और घुलाम का इसाफा होका कोई भी अपनी जगा रही लेगा नहीं, वरना फून के रख दुला, आप उनका नाम भक्या है, क्या? खत कर दो लोखो खत कर दो मेंडा म हिसाफाब हुआ हुआ खत हुआ खत हुआ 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 कि छोड़ दे इसे तुने धोके से बार करके ये थाबिद कर दिया कि तेरी रगों में किसी कुट्य का खुन है मैं तुझे मौका देता हूँ भाग सकते हैं तो भाग भाग है रामजादे भाग तुम्हारे कहने के मुताबिक मैंने पूरी इमकारी कर ली है ये देखो ये है परवीन भाई पारि कहने के तो डामिन मर्चंट है लेकिन धंदा करते हैं ब्राउन शुगर पूरे गुजरात में सप्लाई करने का ये है उनका खास आदमी मैक जो परवीन भाई का पूरा दो नमबर का धंदा समालता है ये चिनाये हैं ये भी दो नमबरी था लेकिन दो दिन पहले इसका और इसके सारे साथियों का खून हो गया चिनाये के साथियों की लाशों में पोलिस को दो लाशे उन आदमियों की बरामत हुई जो मंगल के साथ ही थे किरन बस यही दो लाशे मुझे मंगल को हथकरी पैनाने के लिए कफी है वेलकम मंगल वेलकम वेलकम पुशामदीद मुझे पारेक कहते हैं हाथ मिलाने से पहले अच्छी तेरा सोच लो पारेक हाथ मिलाकर जो लोग हाथ खेजने के कुश्चिश करते हैं ना मंगल उनके हाथ काट कर फेंख देता है वहां मंगल वहाथ क्या तो यकीन हो गया ना मंगल के पारेक को नायाब हीरे ही पसंद है रेश्मा डालिंग, इधर आओ, हम तुम्हें अपने नय साथी से मिलवाते हैं नय साथी तुम्हें मुबारक हो, मुझे साथी बदलने की आदत नहीं ओ, don't be silly रेश्मा, तुम्हारी मजाग करने की आदत नहीं जाएगी आओ, मंगल, ये रेश्मा हैं, और रेश्मा ये हैं, मंगल हलो बाहर से जितनी मुलाइब हो, अंदर से इतनी सक्त लगते हो अंदर की सक्ती देखने की कोशिश भी मत करना, पर ना ओ, ओ, रेश्मा, कभी तो अपना मुड़ अचा रखा करो, मंगल, तुम इसकी बात हसीनों की हर बात हसीन होती है, और मंगल हसीनों की बात को बुरा नहीं मानदा अरे वा मंगल, तुम तो पारिक से भी ज़ादा रंगीन मिजज निकले तो फिर मंगल, यह समझ दिया जाए कि तुम पारिक से 무na के साथ काम करने के लिए तयार हो मंगल नहीं, पारिक मंगल के साथ काम करना चाहता है तो फिर हो जाए इस बात पर जिचने हंगमा, क्योव रश्मा जूचेर्ज-चेर्ज जूचेर्ज गुड़ लग, मंगा गुड़ लग आज का ये पहला जाम तुमारी और हमारी दोस्ती के नाम देखा मंगल, तुम्हारे साथ काम करके पारिक सेट कितने खुश है आज से पहले मैंने कभी इनको इतना कुछ देखा ही नहीं मेरा खयाल है मैक, तुम्हें हीरो का विवपार छोड़ कर, मक्खन का धंदा शुरू कर देना चाहिए मतलब, मतलब मैं समझता हूँ पारेक सेश लगता है तुम बहुत समझदार हो ओ, कमान रिष्मा डाले, आज के दिन ऐसी जली-कटी बातें मत करो एक्स्क्यूज मी तुम जर सी हैसीन, कमसीन लड़की इन दिरिंदों के दुन्यों में कैसे फस गई तुम जैसा कोई हमदर्दी जताने वाला, अपनी बातों में भसाकर मुझे यहां ले आया अब मुझसे यह मत बूछना कि क्या मैं इस दलदल से निकलना चाहती हूँ क्योंकि इस ग्रुप में आने वाले हर नए मर्द में मुझसे यही सवाल किया है यहां की आशकी सिर्फ एक राकी होती है और मुझे एक राक का मेहमान बने का कोई शौक नहीं बिल्कुल ठीक कह रही है तुम मैं एक बात कहना चाहता हूँ मैं तुमसे कुछ नहीं सुनना चाहती यह बाती मैं बर्सों से सुनती आ रही हूँ और अब मुझे इन बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं है क्या हुआ रिश्मडालिक बड़े तेज इमाख की लोकी है भाई खर छोलो आप उसकी अब कुछ दंदे की बात की जाए बहुत दिनों के बाद माजी से मिल रही हूँ लगता आज डाट खाने को जरूर मिलेगी अरे नहीं अब उससे डाटने जैसे उमर भी तो नहीं रही रही भैसाब अब उससे समझाना मेरी बस की बात नहीं अरे बहन जो नहीं समझते हैं न उन्हें जबरदस्ती समझाना पड़ता है किरन बेटी मेरी है लेकिन है बहुत सिद्धी ऐसा करते हैं उन दोनों की शादी की तारीक पक्की कर देते हैं और पैना देते हैं दोनों के हाथों में शादी की हत कड़ी हुआ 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 है मैं हो गया तेरा तू हो गई मेरी आई मिलन की घरी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहु की तेरे हच करी लुट लुटू लुटू कितने बरस ये दिल प्यास सरसा, सब बन के बादल ये प्यार बरसा कितने बरस ये दिल प्यास सरसा, सब बन के बादल ये प्यार बरसा, सावन की लागी जरी आ पहना दे मुझे पहना दे तू वाहों की तेरे हट करी अब ये क्यामत कैसे रुकेगी तिल की लगी अब कैसे बुझेगी तिल की लगी अब कैसे बुझेगी ये आप तुझे बुझे आ पहना दे मुझे पहना दे तू वाहों की तेरे हट करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू वाहों की तेरे हट करी महा को खेज़ी अप करी अधिया पहना दे मुझे तो वाहों की तेरे हट करी महा करे तो वाहों की तेरे हट करी तो श्चुद्ट क्या बात है बेटे, यह हथकड़ी किसे पेना रहा है, मा वो बात ही है कि यह हथकड़ी बिलकुल लेटेस मॉडल की है, बहुत ही मजबूत है, सरकार ने अभी भी बनाई है, इसका नमूना मैं किरन को दिखा रहा था, किरन बोलो न मा को यह, हाँ माजी, बेटे हमने भी एक नई हथकड़ी ढूर निकाली है, तुम दोनों को पेनाने के लिए, नई हथकड़ी पापा, हाँ बेटी, जो दूसरों को हथकड़ी पेनाते हैं, उनको भी कभी न कभी दूसरों के हाथों हथकड़ी पहन नहीं पड़ती है, अंकल मैं कुछ समझा नहीं, वो बाद में अहाँ आजाना, अरे अंकल हम दोनों आपका कहना चैसे टाल सकते हैं, हम कल वहाँ जरूर आएंगे कम हो, या नहीं दर्मा, राकी बन्हाने मत चाने, कम मने तुम्हे देख लिया तो उसकी नफ्रत की शोले तुम्हे जला देंगे वासा चैसे टाल सक्सथा नहीं, करता की शोली कल वहाँ जरूर नहीं, वो रहाँ जरूरूर रहना चैसे आजाने जरूर्ट मैझ को कर दोफने आजामे कर दो कर दो कर दो कर दो धर्मा क्या बात है डाखी नहीं बनबाऊगे नहीं जिलर साब धर्मा की एक पापि हात डाखी की पविश्टर धाग उनका चेट नाहीं उठा सकेंगे नहीं उठा सकेंगे जिलर साब धर्मा अगर इसी तरह सोचते रहोगे तो जेल से महा निकल कर जियोगे कैसे भूल जाओ वो सारी बाते अब थोड़े ही दिनों में तुम रिहा हो जाओगे और उसके बाद तुम्हें दुनियादारी में ही जीना इतना याद रखना मंगल कि जिस पार्टी से तुम सौदे की बात करने जा रहे हो वो बहुत बड़ी पार्टी है वैसे तो मैट भी तुम्हारे साथ होगा लेकिन सौदा करोगे तुम अगर ये सौदा हो गया तो हम सब के साम माला क्या बात है आज पहली बारे सफेद पोशाक वाले के घर ये खाकी वर्दी वाले आपके पवितर चरहों हमारी चोखट पर वैसे मैं आपका नाम नहीं जानता मिस्टर मंगल अच्छी तरह से जानता है पारेक सेथ क्यों मंगल याद है रहा मैंने तुछ से काया था कि अगले मंगल तक अगर मैंने तरे हाथों में हथकरिया नहीं लगा दे तो वितरांत नाम नहीं मेरा चिनाय के खून के जुरम में तेरे नाम का वार्ण लाया हूं मैं You are under arrest मंगल को हथकरी पहनाने के लिए तेरे हाथों में कितना दम है मैं अभी देख लेता है नहीं मंगल नहीं समझदार लोग कभी खाकी वर्दी वालों पर हाथ नहीं उठाते अगर इन से टकराना है तो शेतरंच की चाल चलना सीखो मैं कोई चाल वाल नहीं जानता पारिक मैं सिर्फ इतना जानता हूँ आज तक न मैंने हाथ करीब पहनी है ना कभी पहनोगा हाथ करीब पहनने की नौबत ही नहीं आएगी चुप चाप इंस्पेक्टर के साथ जीप में बैठ जाओ और आज पारिक को भी आजमा लो अगर हमने तुम्हें पुलिस टेशन की सीड़ियां भी चलने दी तो हमारा नाम पारिक सेट नहीं समझे इंस्पेक्टर रंजीत मंगल को अंदर ले जाओ विकराम साब आप मंगल को अंदर नहीं ले जा सकते हैं मैं उनकी जमानत के लिए आया हूँ मंगल की जमानत किसी भी हालत में मुम्गिन नहीं है वकिल साब इसका फैसला आपके हाथ में नहीं है इसका फैसला ये है जो जज साहब ने किया है वगील तब ये रहे मंगल की जमानत के पेपर्द जो मैं जज साहब के घर से लाया हूँ इस्पेक्टर राजीत ये सर बंगल को छोड़ दो देखा मंगर, एक बार हम जिससे दोस्ती का हाथ मिला लेते हैं, उसे कभी पुलिस टिशन की सीड़ियां शड़े नहीं देते हैं, हाओ क्यों आफ सर, मेरे चैलेंज के जवाब देने आया है, या कानून के कुझ्या हथकंडा लिक रहा है कानून के हथकंडों से तो तुम बच गया मंगल, लेकिन आज मुझ से नहीं बच पाओगे गया मंगल, अपने चैलेंज का फैसलाब, जमेन पर पड़ी वर रिवॉल्वर करेगी, गोली वही चलाएगा, जो पहले रिवॉल्वर उठाएगा तो मौत का सामान साथ लेकर आये हो फ्रल्डर के देकर पाrid جासा नहीं झाओज, आज मू भींभर हुटन से वले खिएडए लेकर लेकर खिएजरते रिवल्वर के तो मुझ से को kur को वाले रिवहा तो फैस दिक्वरBlack gun मंगल, छाई पपूएगा आप सर बाबू, लीका कात है, वन टू का फोर, फोर टू का वन, चुना लगाई के आपसर, रिवर्वर सामने परा है, उठादे, उठादे, उठादे! ठादे, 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 जो पिस्ताल उठाएगा, वही गुली चलाएगा, अफसर, मंगल को मारने के लिए, दूसरा चनम देना पड़ेगा, प्रादे, प्रादे, नहीं, तुझे तेरी मा की खासम, अगर तुने इस पर गोली चरही तो, पेख दियो पिस्तोल, लेके डू, फेख दियो पिस्तोल! क्या सोच रहा है बेटे, जै कुछ ले, जा, अपनी घर जा, तेरी मा राह देख रही होगी क्या, हमारी लक्षमी जिन्दा है? मा, मैंने अपकी आखों से बुगा को देखा है, अगर तु भी देखना चाती है, तो चल मेरे साथ चल कमला तो हाँ में लक्षमी यह सब क्या हो गया कमला, यह मैं क्या देख रही हूँ वक्त ने हमसे तेरी भाया को छीन लिया लक्षमी छीन लिया कमला अरे यह क्या यह भी कोई तरीका है मिलने का मा और बुवा जी, इतने बरसों के बाद का मिलन, आसों में डूपकर नहीं, खुशों में जुमकर होना चाहिए कभी-कभी जरूरत से ज्यादा खुशी भी रुला देती है, बेटे लक्षमी, यह मेरा बेटा विक्रांथ है करनाम बुवा जी जीते रहो बेटा, जीते रहो इसका मतलब अपना ही खुन, आपने खुन का पैसा बन गया था आज अगर मैं वक्त पर न पहुंशती तो कितना बड़ा अनर्थ हो जाता अरे आप जैसी बुवा के होते वाँ नर्थ कैसे हो सकता है हाँ, मगर हम दोनों पर जुम जरूर हो रहा है क्योंकि आप हमें बैठने के लिए तो कहती रहे, और शायद लगता है बातों बातों में मैं तो तुम लगों को बैठा नहीं भूल गई आओ कम हो, आओ बेटा आज मैं तुम्हें अपनी ट्यूटीवी तक्दीर की उलजीवी कहानी सुनाती मूँ भगवान भलाकरी करीम मियाका जिन्होंने तुम्हें बचा लिया कितनी दुख भरी कहनी है तुम्हारी कितनी दुख उठा है तुमने लक्षमी और हमें ख़बर तक नहीं की क्या करती भाईया के माते पर कलंग बन कर उनके पास रहने की हिम्मत नहीं थी मुझमी और भाईया भी नहीं रह मेरा कम खा किया होगा उन्हे मैं जानती हूँ ओफ ओबुआ जब से आप दोने एक साथ बैठी है ना रोने दोने के सिवक कोई दूसरी बात ही नहीं की ऐसा लगता है कोई ट्रेजडी फिल्म देख रहा हूँ मैं सुना ठीकी तो कहता है और नहीं तो क्या अच्छा लक्षमी ये तो बता कैसा लगता है मंगल शक्लो सुरत बिलकुल तेरे भाई की है कुछ फर्क नहीं है अच्छा हाँ सिर्फ इतना ही नहीं बलके उनके ही नक्षी कदम पर चल रहा है सलाम गुद मॉनिंग गरा सेच गुद मॉनिंग क्या सोच रहा है क्या सोच रहा है मैं ये सोच रहा है कि हमारे धंदे में कभी-कभी नए लोग भी कितने पुराने लगते हैं क्यों छोटे हाँ बड़े मैं भी वही सोच रहा हूँ जो आप सोच रहे हैं तुम्हारी तारीफ पारस सेच ये मंगल है और मंगल ये है गोरक सेच और ये इनके छोटे भाई पारस हम हम आपको पहले बता दे मंगल साहिब कि हम थोक क्या व्यापारी है छोटा धंदा ना तो हम करते हैं और ना किसी छोटे व्यापारी में दिल्चस्पी रखते हैं हमारे यहां पचास किलो ब्राउन शुगर हर हफते तयार होती है हाँ अगर तुम इसे खरीदने की ताप रखते हो तो नाम के है आपको पारस पारस सेट अगर पचास तन भी सप्लाई कर सको तो भी सौदा करके ही जाओंगा Oh good, very good, fantastic सेट जी, आपके लिए फोन Excuse me बैठिये Excuse me यही तुम्री चाह किया, मंगल आयते बात किलो की करने और टनों की बात करने लगे सौदा करने मैं हो, मैक और जो मुझे ठीक लगता है वही करता है यह तुम्हारी पसंद नापसंद का सवाल नहीं है सवाल है बिजनस का और तुम इस बिजनस में बिलकु नहीं हो तुम्हे मालम है पारसिट Okay, मंगल हमें तुम्हारा सौदा मनजूर है Mac, अगर तुम्हे इतराज ना हो तो कुछ बाते मैं मंगल से अकले में करना चाहता हूँ अकले में? मुषे के अतराज वसकता No problem Thank you Okay Okay, मंगल मंगल किया क्या खास बात करीए देखते जाएे मंगल सहाव Okay अगर 레लर्या वारार मेरी आखों के सामनें तुम्हे हमारे आदि मैक की जान देता अगर हम चाहते तो मैक के साथ तुम्हें भी भेज सकते हैं लेकिन हम दोस्ती में जान देते हैं लेते नहीं मैक की जान लेने के लिए पारिक में हमसे का था टेलेफोन कर कर दो लेकिन हमसे अगर हमसे की जान लेज सकते हैं लेकिन हमसे का जान लेकिन लेज सकते हैं बंगई दे देल के अं दिल लगें दिल लगें इक रास के बंगई दे देल के अं दिल लगें दिल लगें दिल लगें आज करते हैं आशक आशक इक रास के आज कर करते हैं आशिक आशिक एक रात की बंगई वेकी लगी उप धिल लगी एक रात की आज पर करते हैं आशक, आशकी निकरात की अब किसी का नाम लेकर कौन मरता है यहां अब किसी का नाम लेकर कौन मरता है यहां उम्र करता कर सकाना कौन करता है यहां हो गई है दोस्त की, दोस्ति इतरात की आज पर करते हैं आशक, आशकी निकरात की आज पर करते हैं आशक, आशकी निकरात की आशकी आशकी ऑलायताई आशकी ऊंट जाट था लेक कामगो आशकी अब करते हैं अपने सर पे सैखरो ये जाम लेने देखे लो अपने सर पे सैखरो ये जाम लेने देखे लो दिन अगर देखे तो फिर जान देखे लो लोग अब देखे लही जी निंद भी इतरा सकी आज तर करते हैं आशक आशक दिन निकरात की आज तर करते हैं आशक आशक दिन निकरात की आज तर करते हैं आशक आशक दिन निकरात की हाँ हाँ मैंने ही मैक को मरवाया है हमारे जंदे में जब कोई जहर उगलने लगे तो उसका फन कुछले बगएर हम पानी तक नहीं पीते हैं मैक जहर उगलने लगा था वो रास्ते में हमारा मा लूटने की साज़िश कर रहा था साज़िश कौन कर रहा था यह तो मैं नहीं जानता एकिन मैं को मारने की साज़िश तुमने इसलिए की है कि मैं तुम्हें मिल गया कल मेरी जगह कोई और भरूसेवला आदमी आ गया तो तुम मेरा पता झाब कर दो आजूंड़ है मैरदी साणा बागल ता लेकिन मैं लाग दस लख बिजनस में वो इंट्रेस्टेड नहीं मतलब उसके यहां हर हफ़ते 50 किलो ब्राउन शूगर पैक होती है और वो उसी पार्टी के साथ बिजनस करना चाहता है जो उसका सारा माल खरीद ले मतलब ये कि मुझे से पूछे बगहर तुमने हां कर दी कि मुझे सादा करने के लिए मुझे जाता है और और मंगल छोटा वियवपारी बनना नहीं चाहता मगर हम उन बेवङवगूव वियवपारियों मेंसे नहीं है जो एक साथ इतना माल उठा सके और लोसे खपा सके एक बाद सुन ले पारे, मंगल सीडियां गिन कर जाने का आधी नहीं है, मैं लिफ्ट से जाना पसंद करता हूँ, तुम्हारी लिफ्ट और तुम्हारा सौधा तुम्हें मुबारक हो, हम तुम्हारी जबान की धार पर, ना तो अपने आप को रख सकते हैं और नहीं अपने साले, जानता है क्या बात है मंगल, लगता है आज तुम्हारा मुट कुछ उख़ा हुआ हुआ है पारेक जैसे जबान के कुच्च आदमी के साथ, तुम्हारा मुट ठेक रह सकता है, मेरा नहीं अन्याज ची उसका साथ छोड़ दिया है मेरी बात मानो, तुम्हे उसका साथ छोड़ दो मंगल, तुम्हे याद है, मैंने अपनी पहली मुलाकात में ही कहा था कि मुझे साथी बदलने की आदत नहीं है मुझे पारिक मत समझे नरेशमा उस दिन पहली बार जब तुम्हे देखा, तुम अच्छी लगी तुम चाहो तु जिन्दगी भार मेरी बीबी बनकर रह सकती हो मेरी बात पर गवार करना, मैं तुम्हारे इंसार करोगा प्ला मेरी बदरे बार बारा जिक लिर्ट वारा YoOh ama क्यों आया है यहां? मैंने तुछ से कितनी बार कहा है कि मुझे तेरी हराम की कभाई नहीं चाहिए फिर क्यों चला आता है मेरे जखमों पर नमक का चिलिकाओ करने? मेरा दिमाग खराब है मैं चलाता हूँ मा का घर समझ के चला आता हूँ यह जानते हैं भी कि मा, मा नहीं पता नहीं क्यों ऐसा सुलू करते हैं मेरे साथ मैं नहीं चाहता लोगें के सामने तुछ हाथ फैलाए भीक मांगे उनसे उनके जूटे बरतन माजते माजते तेरी जिन्द की खिस्टा है इसलिए आता हूँ कि यह ले रख ले इसकी जगा मेहनत मजदूरी से दो वक्त की रोती मुझे ला देता तो मुझे फक्र होता कि मैं एक इमानदार बैटे की मा हूँ लेकिन तुझे देखती हूँ तो शर्म और अफसोस से मेरी आँख छुक जाती है तुझे इस बात का अफसोस है ना? कि तुझ मेरी मा है और मुझे इससे भी ज़्याद अफसोस है कि मैं उस सालिम की आउलाद हूँ जिसने तुझ बार जलम घाये सुन्म करनी वाला सुन्म करने के लिए मजबूर था ऐसी कौन सी मजबूरी थी उसकी? जिसने तुझे दर-दर की ठोकरे खाने पर मجबूर किया और मुझे? मुझे हरामी का नाम देकर एक कुट्य की जिन्दकी बसर करने पर मजबूर कर दिया वो तेरी नजरों में मजबूर होगा लेकिं मेरी नजरों में बहाद-बड़ा मुझरिम हो मुझरीम तो तू है, जो जान भूच कर बेकुस लोगों पर जुरुम धा रहा है, खुन बहा रहा है उनका हाँ, बहा है खुन, और भी बहाओं को, इस उनने मुझे क्या दिया है, ठोकरे, नफरत, जलालत, इस दुनिये ने जो मुझे दिया है न, वो इस दुनिये को लटा रहा हूं मैं और देख मा, मैं दिर इसे बहस करने नहीं है, मैं रुप्या दिने आ हूं रख ले नहीं चाहिए मुझे तेरे ये रुपी, आसे तेरा और मेरा कोई रिष्टा नहीं, चला जो यहां से, मैं कहती हूं चला जो यहां से, चला जो यहां से जटा हूं ए मा, पता नहीं, ये कब सुद्रेगा, मैं क्या करूं मा, मैं क्या करूं मैं क्या करूँ मा, तो ही बता मा कक्षमी पहचाना मुझे मैं हूं थर्मा आप जिसके पाप कर सजा तुम आज तुक भोगत रही हो मैंने जेल में सुना था कि तुम भगवान का लाख लाख शुक्र के तुम जिन्दा हो तुमने तो मुझे माफी का मौका भी नहीं दिया प्राश्चीत की साख में पिछले तीस साल से चला हूं मैं इसलायत नहीं कि मुझे माफ किया जाए लेकिन हो सकेक तुस पापी की जूली में माफी की भीग डाल दो लक्षमी मुझे माफ पर दो नहीं यह क्या कह रहे हैं आप मुझे से माफी मंगकर मुझे इतने बड़े पाप की भागी मत बनाएए तु पाप की भागी कैसे बनेगी लक्षमी पाप को भागी तो मैं बन गया था लिखना आज भगान ने मुझे अपने पाप के प्राश्चित का मौका दे दिया झाह झाह झाल भाबा के प्राश कर एम सुद औराश्चित का मौका ओे लिखना झाल झाल साच कौन आया है कंभू मेरी बैर भाया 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 कम हो मेरी भाय कैसी है तू कितने सालों के तूसे दूर हुए तुझे रेखने को आँखे दर्स गही थी मेरी मैं भी हर पल तुम्हें याद करती थी भाया मैं तुमसे मिलना चाहती थी अगर विजय के दिल में तुम्हारी ली नफरत बरते दम तक जिता थी और शाय वो चाइस भी थी इसी ली मैंने तुमसे मिलने के कभी हिमत नहीं की तुम सब तो अपने पने फर्स निभाते रहे वेकिन मैं मैं गलक फेमी के अंधिरों में भटकता रहा मुझे डर्व था कि कभी तुम लोग माफ नहीं कुरोगे अच्छी ने मुझे माफ खुर दिया मा मैने तुसे कहा बेटा आ बेटा आज मैं तुछे तेरे मावा से मिला दिए विकरांत है इसका नाम मेरा बेटा अरे बेटे जीते रहाओ आज की रात मंगल की जिंदगी की आखरी रात बना दो डाइमंड क्लब में बैठा वो अपनी मौत का इंतिजार कर रहा है उसके वहां से निकलते ही उसे खत्म करता हूँ जाओ कर दो पत्याओ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर आ veशिंग तो कर दो लग eran कहार्श है पिंगलो झाल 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 किसका आद्मी है, किसने बेजा है, किसने पता दूँ हमें पारिक सिट ने बेजा है हसो और हसो मंगल की मौक के नाम मंगल की जिन्दगी इतनी सस्ती नहीं पा रहे है, कि तेरे पाल तूँ कुछ ले सके मंगल से जिसने भी टक्राने की कोशिश के, उस मौत ही मिली है, सब मौत पर क्या सालाँ यहार और काली दुनिया के बेत आज बादशा किये कुरसी, हम सब की तरफ से तुम्हें मौबारक हो मंगल आज से तुम काली दुनिया के किंग कहलाओगे दोस्तों दोस्तों, मैं वच्चन देता हूँ कि मेरे कंदों पर जो जिम्मेदर्य आप लोगने डाली है मैं अपने आखरी दम तक निभाता रहूँगा तुम्हें यहां किसलिया हो? मैं यहां तुम्हें मुबारक बात देने आयो मंगल अगर उस कुरसी पर बैठ लीकी नहीं कानून से मिलने वाली मौत की क्योंकि गुनाव के दुनिया में अब तुम इतने आगे निकल चुकी हो कि उसकी मंजिल सिर्फ मौत है सामधे दिवार पर लगे उन तस्वीरों की तरफ देखो यह सब लोग भी तुम्हारे रास्ते पर चले थे इन सब का अंजाम तुम अच्छी तरह से जानते हो यह सब लोग बे मौत मरे थे यही बकबक तुने इस घर की चार दिवारे के बाहर की होती तो हम तुम्हारा सीना गोलियों से चल नहीं कर देते अब तुम दुनिया भर का कानून अपने साथ लेकर चलना विक्रांत मंगल तुम पर बहुत भारी पड़ेगा कानून को कभी कमजोर मत समाजना मंगल वो सिर्फ गरश्ता ही नहीं परसता भी है और अब वो दिन दूर नहीं जब हम तुम्हें परसकर भी दिखा देंगे गोरक सेट ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि आपने मंगल को डौन क्यूं बनाया शाका अगर तुम लोगों के दिमाग इतने तेज होते तो हमारी जगा पे तुम होते और तुम्हारी जगा पे हम होते क्यों छोटे बिलकुल बड़े आज तक ये बात किसी की समझ में नहीं कि हम जिसे उस कुरसी पे बिठाते हैं उसे मौत की चादर अपने हाथों से उड़ाते भी है मंगल एक ही रात में करोड़ पती बनना चाहता है ना उसे लिफ्ट से जाने का बहुत शौक है चंदी दिनों में हम उसका ये शौक पूरा कर देंगे मागर बड़े इस बार प्लैन बहुती खतरनाक बनाना पड़ेगा क्योंकि हमारी टककर मंगल से है और हमें उसे खत्म करना है छोटे प्लैन मैंने बना लिया है सुनू खबरदार तुम लग चारो तरफ से घिर चुके हो अपने हाथ पुलीस के हावाले कर दो आग लगा दूँगा इस कानुन और इन कानुनवालों को काट के रखने वहा हाथ जो मेरे हमाल तक पहुचे पतले कौन है वो? पता लगाने की ज़रूरत नहीं है मंगल पता लग चुका है कौन है वो? सी ब इाउफिसर विकरांत विकरांत हाँ, विकरांत तुम ही ने तो उसे बढ़काया था कि गरज के नहीं बरस के दिखाओ उसने बरस के दिखा दिया क्यों चोटे हाँ बड़े और खबर मिली है कि आज उस उस ओफिसर विकरांद की सगाई हो रही है मंगल से टकराने वाले की सगाई नहीं होती शादी होती है वो भी मात से मज़ा आगया ना छोटे मज़ा आगया ना हाँ बड़े देखाना छोटे कैसे रही अपनी चाल मैंने कैसे अपने आद्मियों को पुलिस के वर्दी में भेच के मंगल का माल ऐसे पकड़वा दिया मज़ा तो तब आएगा बड़े जब धर्मा का बेटा मंगल और उसकी बेहन का बेटा विक्रान तापस में टकरा कर मर जाएंगे मरने दे सालों को आप जल्दी से अच्छा मोहरत निकाल कर कर देते हैं शादी कोई अपनी जगह से हिला तो भून के रख दूगा मंगल तुम जान प्यार है तो बता दे माल कहा है मंगल पागल तो नहीं हो गया है तो तो जानता है ये कौन है मैं सर्फ इतना जानता हूं कि ये मेरा दुश्मन है नहीं जे ये तेरा दुश्मन है यह तेरा भाई है यह मेरी बहन का बेटा है और पगले तो मेरा बेटा है मैं किसी का बेटा नहीं हूँ कोई नहीं है मेरा बाप आरह जुक्ष मैं हूँ तुमारी वेज़े से पीकरांट टेलीफ़न घुमाओ और कैसे अपने कुट्णों से मेरा माल मुझे वहीं वापस लोटाने जहां से पकड़ा था मंगल तुम कौन से माल की बाद करने ने तुम्हारा कोई माल नहीं पकड़ा विकरान ठीक कह रहा है मंगल रिश्मा हाँ मैं मैं तुम्हारी आँखों से तुष्मनी की वो पट्टी उतारने आई हूँ जो गोरख और पारस ने बांदी हुई है कहना कर चाहती हो तुम्हारा माल विकरान ने नहीं पकड़ा बलकि उनी के लोगों ने पुलीस की वरदिया पहन कर पकड़ा है क्या हाँ मैं वही कह रही हूँ जो मेरी आँखों ने देखा है और मेरी कानों ने सुना है उन लोगों ने तुम्हें विकरान के खिलाव भड़का कर यहां भेचा ताकि तुम अपने ही खांदान के खुन के साथ होली खेल सको यह लड़की ठीक है जी बीटे यह बाप के आंदेगी पारस और गुरख की चलाई हुई है इसके वज़े से मारा सर खांदान बिखर गया पारस और गुरख की इस गंदी साज़च के भावार में हमारा पूरा खांदान फंस गया मेरी बेहन की इज़ट लुट गई विकाम की बाप को एडालत में जूट बोलना पड़ा तुम्हारी मा के साथ इतना बड़ा अनर्थ हुआ और बेटा मुझे मुझे तुम्हारी नफरत का जहर पीना पड़ा बाबा मुझे माफ कर दो बाबा मैं वादर करता हूँ अब अब उन पापियों को मैं नहीं चोनूगा हाँ बेटे इस साज़च की सजा उन्हें मिलेगी इसके से माई उन्हें दूगा हाँ बेटे अब तो यकीन हो गया ना शाका कि हम डॉन की कुरसी पर उसी को बिठाते ह हैं जिसके दिन पूरे हो जाते हैं क्यों चोटे हाँ बड़े आज मंगल का दिन पूरा हो गया इधर वो मरेगा और इधर हम उसकी तस्वीर पर हार चड़ाएंगे हाँ यह क्या किस ने किया यह तरा हमसा था तुम्हादू को पहले मारते हो फिर उसकी तस्वीर लगाता लेकिन मैं पहले तस्वीर लगाता हूँ फिर उसकी चान लेता हूँ लेकिन हमारा गुनाह क्या है हमारे खानदान की तबाही की जो कहानी तुम लोगों से शुरू हुई थी आज तुम दोनों की मौत के साथ खत्म होगी स्वीर लगाता हूँ हुपा, हुपा युदो, युदो युद़ो युदे रहीए युदो हुपा प्रणजीर में पंदेश मुर्गे की तरह तू भी तड़ अपने मंगाल तेरा अंजाम भी यह होने बाना है, क्यों छोटे? हाँ बडे दिखाय के मंकर इस्तिजाब में जाएगा ऐसे हाँ पंदर आओ हाँ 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 बहुत जान है इसके इन हाथों में क्यों छोटे हाँ भड़े इसके ताकतवर हाथ मैं तोड़ूंगा जोटे कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंगा कर दोड़ूंग! उन्देर। उन्देरह कि दो प्रॉट कि दो के दंड़रात! जर ल Yeon के झाल कि विल कि वल कि वल कि मल लुण कर दो लुट कर दो कर दो झाल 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 मंगाल इस खौलते होई तेजाब में मैं जाने कितने बेकुनाहों को तुने मौत के घाट उता रहा है लेकिन आज इसी खौलते तेजाब में तेरी हड्डिया तेरती होई नजा आएंगी जाएंगी तेराएंगी एकाल जाएंगी संह अर्प कार थ। संह द। एजा है और दो जग जो झाओ है, एजा है। झाल्सा लिए लेड़्स, लेड़ से लिए छेपinkरों लेड़्स, लेड़्स लेड़्स लेड़ो झाल झाल